स्रावस्ति फर्फिलों को बरवाद कर रहे चुट्टा जानवर के पेरों पर धादार हतियार से किया गया हमला गोबन्स के सारक्षण को लेकर यूपी सरकार द्वारा गोसाला निर्मान के लिए उठाई गई यूजना एको जहां फ्लॉप नजर आ रही है तो वहीं दूसरी और गोबन्स के सारक्षण पर और भी संकर्टे बादल माटराते हुए नजर आ रहे हैं खुले आम खुम रहे गोबन्स के तो मैं लहराती फसलों को नुपसान पहुचा रहे हैं जिसके चलते वे आम लोगों के कोप का भजन भी बनना सुरू हो चुके हैं ताजा मामला सिरावस्ती जिले के गिलोला थाना चित्र के गटू हूरू गाउं का है जहां अस सुभा एक गोबन्स का है लबस्ता में मिला जिसके चारो पेरो पल धोर तोर दारहतियार से हमला किया गया था ऐसे में बड़ा तड़ा रहा था गिराविडों ने इसकी सूजना पोलिस और पसुचिक सिक को दी हाला कि पोलिस तो तुरन मौके पर पहुँच गई लेकिन डॉक्टर नहीं पहुँचे गोबन्स पर हुए हमले से लोगों में काफी आक्रोज है और फिलाद पोलिस मामले की जाच में जुट गई खुले में जखम दिख रहा है, इसमें काटा यह नहीं पता चला है, गुत में पता चला है कि दो लोग इसको इधर से मारते मारते ले गए हैं, उसके बाद जो गाहों के करीब छोड़के फिर वापस चलिया है, पुसर गाहों में काफी जो शुट्टा गाय है, जानवर है, व फिर भी अभी तक ऐसा नहीं है कि पूरे जानवर सब जगे से उनस्ता इक वाशागा में पहुंच पाएं, और यह सूचना में मिली है कि रात में किसी एक बैल या साथ डाइप्स का है, जिने इस ताइप से किसी हत्यार धार-धार हत्यार से चोटिल किया है, पुलिस और प